शब्द में सोला भर के तोहरे गीत सुनैबो हम, कसम खा हियो गंगा जी के कलम न कभी घुमैबो हम। तोरा सुखले सब कुछ करबो, भूखल भी मुस्कैबो हम, अत्याचार मिटावे खातिर सुखल चना चबैबो हम। मथुरा प्रसाद नवीन जो कि मगही के कबीर कहा कहे जाते हैं, आज उनका तिरानवेवां जन्म दिवस है। उस पर कृष्ण मोहन सिंह वरिष्ठ पत्रकार हैं जो कि नवीन चेतना समिति के। आइए इनसे हम इनके बारे में कुछ जानकारी लेते हैं।
हम उस नवीन की जयंती पर उपस्थित हुए हैं जिनको लोग कवि के रूप में जानते हैं, तो उन्हीं पर सिर्फ चर्चाएं मैं केंद्रित करता हूं कि नवीन जी अपने जीवन काल में साहित्य सृजन को ही सबसे बड़ा धरोहर माना। और जब वो हिंदी में लिखने लगे कविता, तो उस समय गोपाल सिंह नेपाली, रामधारी सिंह दिनकर, फणीश्वरनाथ रेणु, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी प्रसाद वर्मा, इनकी सानिध्यता में जब इनका पहुंच हुआ तो नागार्जुन से जब इनकी मुलाकात हुई तो एक हम तो कहेंगे अब आज के तारीख में कि एक साजिश रची गई उस समय के साहित्यकारों द्वारा, और इनको हिंदी साहित्य जगत से विमुख करने के लिए इनको अपनी मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा मगही की ओर इनको मोड़ा गया। और उसमें मगही की सेवा इन्होंने इस ढंग से किया कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी प्रसाद वर्मा और नागार्जुन, इन तीनों ने मिलके एक स्वर में इनको मगही का कबीर होने का खिताब दिया कि ये मगही के कबीर हैं, बेबाक लिखते हैं। ये हर विधा पर लिखे, कोई
एक, एक इनका था बेटा हो बंदूक उठैने, इस टाइप का कुछ।
देखिए, ये तो तत्कालिक बात है जो, जो अपने ऊपर से बने रहते हैं कृष्ण, लेकिन भीतर से रहते हैं कंस। उन वैसे लोगों के लिए इन्होंने वो कविताएं लिखी थी, बेटा हो बंदूक उठेना बाप जपो हो माला, हमर गांव हो आला बउआ हमर गांव हो आला। ये उन्होंने कविताएं लिखी थी, ये तत्कालिक कविताएं थी। इनकी कालजयी कविताएं बहुत सारी हैं। उसमें जो अभी चल रहा है, अनेक विश्वविद्यालयों में पढ़ाया जाता है पीजी में, मथुरा प्रसाद नवीन मगही के कबीर की कविताएं, चल रे गोला चल रे राहे राह अनहरिया कटतौ, कजरौटी और सारी पुस्तकों पर बहुत सारे लोगों ने पीएचडी और डीलिट तक की उपाधि ले ली। तो ये हकीकत जमीनी कवि थे, इन्होंने कभी कविता का मार्ग नहीं छोड़ा।
जब कारगिल का युद्ध चल रहा था और उस समय जब नीरज जी का पार्थिव शरीर हमारे इस क्षेत्र से गुजर रहा था, तो नवीन जी ने तत्क्षण देखते हुए बोला कि देखते देखते शहीद हो गेल, हमर गांव से गुजरल। तो इसी तरह से उनकी एक कविता थी जो कि बहुत ही मार्मिक है। और नवीन जी के विषय में कहा जाता है कि ये स्याही से नहीं तेजाब से लिखते थे। इनकी लेखनी में इतनी कटाक्ष होती थी, इतनी धार होती थी कि उसे पढ़कर कोई भी इनकी जय जयकार करने को
लोगों का खून खौल उठता था इनकी कविताएं पढ़ के।
लोगों का खून तो खौल, लोगों का तो खून खौल ही उठता था और लोगों को इनकी कविताओं से कहीं ना कहीं ये कविताओं से जागृत करते थे। ये इन्होंने उस समय कविता, वो उस समय कविता लिखते थे जब पूरा प्रदेश, पूरा bihar प्रदेश चरम सीमा में था, जब अपराध यहाँ पे चरमोत्कर्ष पे था। तो उस समय की एक छोटी सी घटना भी है जो कि मैं आपके समक्ष रखूँगा कि जब पूरे चरम पे था अपराध और उस समय एक अपराधी के खिलाफ, अपराध के खिलाफ ये हमेशा लिखा करते थे। तो एक अपराधी ने उनके सीने पे बंदूक लगा दी थी और कहा था कि नवीन जी, आप इस तरह की कविताएं क्यों लिखते हैं, क्या मैं आपको मार दूं? उन्होंने बिना डरते हुए तुरंत अपने जेब से कलम निकाली और उनके उस अपराधी के सीने पे लगा दिया और हटाते हुए कहा कि देखो, मैंने तुम्हारे सीने पे सिर्फ कलम लगाई है तो वहाँ पे दाग पड़ गया, तुमने यहाँ बंदूक सटाई है तो क्या कुछ हुआ भी? तो सोच लो कि अगर मैं लिख दूँ तो क्या होगा। तो नवीन जी कभी डरे नहीं, कभी हटे नहीं, कभी परेशान नहीं हुए। वो हमेशा अपराध के खिलाफ, खिलाफ अंधविश्वास के खिलाफ लोगों को जगाते रहे और वो वैसे कवि थे जो कि सत्ता से भी निडर बेखौफ होकर के लिखते थे। एक बार जब तत्कालीन मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा जी थे, वह कई बार bihar के मुख्यमंत्री रहे और उस समय जो मुख्यमंत्री का पद था आया राम गया राम की तर्ज पे चल रहा था। जगन्नाथ जी कई बार मुख्यमंत्री बन रहे थे, हट रहे थे, फिर बन रहे थे। तो भरी सभा में जिस मंच पे मुख्यमंत्री मौजूद थे, नवीन जी ने साफ तौर पे एक कविता बोली थी कि अजी मिश्र जी पतरा देखो, कहिया तक सरकार चलत, महज एक कुर्सी के खातिर कहिया तक तकरार चलत। तो उन्होंने जगन्नाथ मिश्रा जी की ओर इशारा करके यह बात कही थी और काफ़ी लंबी कविता थी। इसके बाद काटो तो खून नहीं की स्थिति मिश्रा जी की बन गई। तो उन्होंने उनकी स्थिति को देखते हुए और तालियों की गड़गड़ाहट गूंज उठी, तो जनता को उन्होंने एक संदेश दिया कि जब दिल नहीं बदलते यारन के, दिलदार बदल के की करते, जब गांव के लोग बदलती नहीं, सरकार बदल के की करते। तो इस तरह नवीन जी ने दोनों पक्षों को रखने का काम किया। और नवीन जी की एक विशेष चीज़ जो उनकी कुछ मैं किताबों को आपके समक्ष रखता हूँ, उन्होंने उनकी आखिर कहिया तक और कजरौटी दो ऐसी पुस्तकें हैं जो मगध विश्वविद्यालय में अभी भी एमए में यानी मास्टर्स ऑफ आर्ट्स में पढ़ाई जाती है पोस्ट ग्रेजुएशन में। और उसके अलावा उन्होंने हिंदी में रुदन का ज्ञान, पानी का बुलबुला, यह सब उनकी किताबें हैं। तो आगे कुछ दिनों में मथुरा प्रसाद नवीन चेतना समिति उनके संकलन को एक नए किताब के रूप में प्रकाशित करने जा रहा है, जो जल्द ही आप लोगों के समक्ष होगी। तो नवीन जी एक साहित्यकार, एक कवि होने के साथ साथ एक महान क्रांतिकारी भी थे। इन्हीं बातों के साथ मैं नवीन जी को उनकी तिरानवे जयंती पे सत्संग नमन, सत सत नमन।
वो हमेशा बेबाक लिखते थे और उनकी रचना जो थी हमेशा समाज को सही दशा और दिशा देने का काम करती थी। और उनका जब आप उनका कोई भी रचना पढ़िए उठा करके, कहीं से नहीं लगेगा कि उनका कलम किसी के गुलामी में लिख रहा है।
उनकी कुछ रचनाओं पे प्रकाश डालिएगा।
जी, वो आडंबरों के खिलाफ भी लिखते थे, चाहे वो राजनीतिक भ्रष्टाचार के खिलाफ कहते थे कि आ, <clears throat> क्या बोलता है, तुलसीदास तमाशा देखो, आडंबरों के खिलाफ कि तुलसीदास तमाशा देखो कैसन तिक्रम चल रहा है, पूजा पर बैठल बाबा जी खैनी चुन्ना मल रहा है। कम उम्र में इश्क लड़ेबो देह के पातर करबे करतो, केतनो वीर बहादुर रहबो बैगन बातर करबे करतो। हमेशा बेबाक लिखते थे। अभी जैसा कि सौरभ जी ने भी कहा कि अजय मिश्र जी पतरा देखो कहिया तक सरकार चलत महजे के कुर्सी के खातिर। तो हमेशा उनकी रचना समाज में में एक धार देने का काम करती थी और युवाओं में जोश जगाने का काम करते थे। कमलेश जी, मैं आपको बता दूं कि आज जिस तरह से बड़हिया पे एक संकट का बादल छाया हुआ है, कहीं ना कहीं राजनीतिक षड्यंत्र का शिकार है हमारा बड़हिया, और इस पे कुछ लोग खुलकर नहीं बोल रहे हैं। तो ऐसे में उनकी कमी हमें खल रही है कि आकाश वो अगर आज रहते तो हमेशा वो अपनी रचनाओं से लोगों को जगाते। आज जो लोग पार्टी के नाम पे, व्यक्ति विशेष के नाम पे अलग थलग महसूस कर रहे हैं, अपनी रचनाओं के माध्यम से उन लोगों की आत्मा को झंकृत करने का या झकझोरने का काम करते। साहित्य इस देश की आत्मा है और इस आत्मा को हमेशा बचा करके नवीन जी ने रखा, ये हमेशा उनकी लेखनी से आपको महसूस होगा, ऐसा प्रतीत होगा। ऐसे महान कवि को हम बार बार प्रणाम करते हैं, हम उनका नमन करते हैं, उनको वंदन करते हैं।
ऐसे थे मथुरा प्रसाद नवीन। आप बने रहिए News4Nation के साथ।